हेलो माइ ब्यूटिफुल फैमिली कैसे हैं आप सब मैं हूँ आपकी फ्रेंड सोनिया और आपका बहुत-बहुत स्वाज़त है के टिफ लेमर्स दोन में फ्रेंड्स आज जो फ्रेंड्स मेरे चटपटा थाने के शौटीन है यह रैस्पी उनके लिए है थास आज हम बनाएं वी लाजन के लाँ लूँ सऺयल तो यहां पर लेल है है मैंने यह हरी मिर्चे आप देख सते हो यह तेजवाली हरी मिर्चे अधम पतली यहां पर मैंने लिए है एक निम्बू इस तो अभी हम साइड में ड़ेते हैं पहले हम थोड़े से ठड़े मसाले कर लेते हैं यहां पर गाइज मैंने लिया है तीन स्पून से चार स्पून तर सौंफ अब हम डालेंगे इसमें वन स्पून जीरा वन स्पून राई वन स्पून कलॉंजी और वन स्पून अजवायन अब हम फ्रेंड इस तो अच्छे से भून लेंगे यहां पर आप तो बहुत जाड़ा नहीं भूनना है इस ते हल्टा हल्टा ही भूनना है जैसे ही इसी घुषभू आने लगे आप फ्लेम को आफ कर लीजे तो फ्रेंड्स यहां पर हमने तू स्पून ओयल ले लिया है गाईज अब मैं आपको अपने मसाले साथ साथ बताती हूं कि हम क्या क्या डालेंगे अब हम तेल तो थोड़ा गरम होने देंगे अगर आप तो थोड़ा डाउट हो तो आप ऐसे हाथ लाके देख सकते हैं जब भाप हमारे हाथ में आने रच जाए तो समझ जाईए अच्छे से गरम हो गया यहां पर हम दालेंगे जाईज थोड़ी सी हींग अब हमने डाला है हाफ स्पून हल्दी यहां पर आप ड्रेस पर इदम स्लो फ्लेम में कर देंगे और वन स्पून गरम मसाला अब यहां पर जो हमने अपने मसाले भूने वे थे हमने उससे अच्छे से ज्राइन के लिया है आपने इदम फाइन पेस नी बनाना जाईज आप देख सकते हैं आपने थोड़ा दरदरा पीसना है आप इसमें हम इसको डाल रहेंगे और यहां पर आप फ्लेम को एदम आफ कर लेंगे और इसको अच्छे से मिलाएंगे आपने यहां तेल टा ज्यादा इसमाल नहीं करना है गाइस बहुत इलाजवा मिल्चियां बनती है ऐसे ठाने के साथ इंटा मज़ा ही आजाता है आप अच्छे से भूम लीजे इसको हमने फ्लेम इतम आफ कर रखी है अब इस स्टेज पर डाइस हमने नमक पहले नहीं डालना है अब हमने अपना नमक डालना है अब यहां पर मैं वन स्पून नमक डाल रही हूं इस पर अच्छे से मिला लिजे अब हमारा मसाला एकदम भून चुटा है गाइस अब मैंने आप तो पहले दिखाया था मिर्चे ओटे साथ एक निम्बू तो निम्बू हम इस स्टेज पर डालेंगे नमक यहां पर तड़ाई में ही डालना है अगर आपता बरतन बड़ा है आप अगर बड़े बावल में निकाल रहें तो बावल में भी आप मिक्स कर सकते हैं अब यहां पे हम निम्बू डालेंगे बहुत इला जवाब लगती है जाई ठटा ठटा बहुत ही मज़ेदार स्वाद आता है इसमें हम इसमें अच्छे से न अब मैं हाफ और डालूंगी आए बहुति ला जवाब टेस्ट आता है जाई औयजम कईह भार क्या होता है सबके बसकी नहीं और अचार बनाना और कईवार कईहों के हाथोंबे फे эт होता टार्व फरीं मीड़ा हो जाता बहुत ही लाजवा मिल्च लगती है गाईज एवा बनाके क्राई कीजिएगा अब मुझे जरूर बताएगा कि आपको ये कैसा लगा ताकि मैं आपके लिए और भी अच्छी अच्छी रेस्पी लेके आऊँ तो चले गाईज अब हम इसे निदाल लेते हैं सो फ्रेंड्स हमारा मसाला बनके तयार हो चुका है गाईज अब हम इस मिल्च्टो बीच में से फाड लेंगे इस तहिके से आप चील सकते हैं और इसको आप अपनी दो अंग्लियों में इस तहिके से फसाके और फिर हमें अच्छे से इसमें ये भरना है मसाल आप चाहे तो ग है ऐसा नहीं है कि उसके अलग मसाला होता है और आप बना के देखेएगा पतली मिल्चों में बहुत ज़्यादा स्वादा आजाता है गाईज इस तहिके से आप भरेंगे तो बहुत ही असानी से भर जाएंगे आपकी मिल्चे इस तरीके से आप सारी मिल्चे भर लेजिए आप सारी मिल्चे भर लेजिए आप देख सकते हमने मिल्ची में मसाले सारे भर चुके हैं देख लिजे गाईज अब यहां पर हमने वन स्पून और जरम किया है गाईज आप इसे हम इसमें इस तरीके से डाल देंगे इसे आपने इसे बाद कुछ सेकंड के लिए ढटके रखना है और यह कुछ सेकंड में तयार हो जाती है इसे आपने ज्यादा भूनना नहीं है दो-तिन सेकंड के बाद आप इसे एक बाद पल्टेंगे और उसके बाद दो-तिन सेकंड के बाद हमारी भरवा मिल्ची इद्दम बनके रेडी हो जाएंगी जाएज तो चलिए अभी हम इसे हिलाना नहीं है अभी हम इसे ढख देंगे अब आपने इसे आराम फिर पलट लेना है जाईज देख सकते हैं आप तो आप अच्छे से पलट लीजे अब हम फिर से कुछ सेकंड के रखेंगे आपने सिर्फ फिर सेकंड के रखना है जाईज इसे ज्यादा नहीं रखना है आप देख सकते हैं हमारे इद्दम भरवा मिर्ची तयार हो चुकी है अब आप चाहे लंच में ठाएं चाहे डीनर में ठाएं बहुत ही टेस्टी लगती है और आप मुझे जरूर बताइए रागी आपको मेरी रस्पी कैसी लगी और अगर आपको इस्पेशल रेस्टीपी भी चाहते हैं किसी चीज़ पर तो वह भी मुझे डाइस बताइएगा मैं आपके लिए जरूर लेके आऊंगी सो गाइस अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही हैं तो प्लीज प्लीज लाइक कीजिए शेर कीजिए और मेरे चैनल तो सब्सक्राइब कीजिए मिलती हू नेस वीडियो में आपसे तब तक के लिए बबाई टेक केर लव यू